कुंडली में सूर्य और चंद्र का एक साथ विराजमान होना जातक के जीवन में लाता है परेशानी। सूर्य और चंद्रमा की युति व्यक्ति की जिंदगी में कैसे बनाती है विपरीत परिस्थिति? कुंडली में इस संयोग का प्रभाव कैसे लाता है जीवन में बर्बादी? बता रहे हैं ज्योतिषाचार्य राकेश चतुर्वेदी जी, सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता और Dharm Gyan के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह मेरे साथ जाने माने एस्ट्रोलॉजर राकेश चतुर्वेदी जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद नर्मदा, धन्यवाद।
ऐसा कहा जाता है कि चंद्रमा और सूर्य एक दूसरे से जितना दूर होंगे आपकी कुंडली में उतना ही आपको शुभ संकेत देंगे। अगर ये रेयर कॉम्बिनेशन साथ में बनता है तो आपके लिए अशुभ संकेत कई बार लेकर आता है। तो आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि अगर कुंडली में चंद्र और सूर्य एक साथ हैं, अगर ये कॉम्बिनेशन बन रहा है तो फिर हालात कैसे होंगे। सबसे पहले राकेश जी बताइए कि ये दोनों चीजें, मतलब अगर हम सूर्य और चंद्रमा की बात करें, ये किस किस के कारक हैं और इनका दूर रहना शुभ क्यों है?
देखिए, दो चीजें हैं यहाँ पर आती हैं इस सूर्य और चंद्र की युति का। पहली चीज कि सूर्य आत्मा का कारक है और अग्नि तत्व है, अग्नि तत्व की राशि का कारक माना जाता है।
हम्म,
दूसरी चीज, चंद्रमा के बारे में अगर कहा जाए तो जल तत्व का ग्रह है और साथ ही साथ मस्तिष्क का जो है वो कारक सूर्य आ जाता है और वहीं मन का कारक चंद्रमा आ जाता है।
चंद्रमा।
और दोनों चीजों में एक आप अंतर पाएंगे कि सूर्य अस्थायित्व को दिखाता है, एक जगह टिकने को दिखाता है, लेकिन चंद्रमा अस्थिर है, वो भ्रमित रहता है, वो हमेशा मन की चंचलता का जो कारक है वो चंद्रमा ही है।
हम्म,
इसीलिए हमने देखा है कि लोग, ऐसे लोग जहां पर चंद्रमा उच्च का हो या नीच का हो, वो सकारात्मक या नकारात्मक रूप से मन से चंचल अधिक होते हैं।
चंचल होते हैं।
तो इस तरीके से दोनों के कारक तत्व अलग हैं और दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं कारक तत्वों में भी और प्रभाव में भी नम्रता। तो इसलिए यहाँ पर जो आपने कहा कि दोनों दोनों जितने दूर रहें उतने शुभ परिणाम देते हैं, इसीलिए कहा गया। देखिए, ये रेयर कॉम्बिनेशन है, तो जाहिर सी बात है रेयर कॉम्बिनेशन है तो इसमें नेगेटिव तत्व ज्यादा होंगे और पॉजिटिव कम, और पॉजिटिव लेने के लिए बाकी भी ग्रहों का साथ मिलना बहुत जरूरी हो जाता है।
हम्म,
तो इसलिए ये कॉम्बिनेशन बहुत कम बनता है और ना बने तभी अच्छा है।
कैसे बनता है कॉम्बिनेशन, ये राकेश जी मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगी, लेकिन उससे पहले अगर हम प्रैक्टिकली एक चीज देखें, आपने कहा सूर्य अग्नि का अ, कारक है और चंद्रमा जल का है, कुछ ऐसा आपने बताया।
जी जी जी।
तो अगर हम अग्नि पर जल डालते हैं तो कायदे में तो उसको शांत हो जाना चाहिए, तो फिर ये अशुभ संकेत कैसे देता है?
देखिए, अशुभ फल इसलिए देता है कि सूर्य को सामान्य अग्निकारक तत्व से नहीं लिया जा सकता। सूर्य को आत्मा का कारक माना जाता है। सूर्य ही ऊर्जा का एकमात्र कारक है और इसीलिए ग्रहों के लिए सबसे राजा ग्रह इसको माना जाता है।
हम्म।
सभी ग्रहों में सबसे शक्तिशाली ग्रह इसको माना जाता है।
हम्म।
और दूसरी चीज यहाँ पर एक नम्रता जी, आप सब के साथ, दर्शकों के साथ भी मैं शेयर करना चाहूँगा कि सूर्य के साथ एक है भ्रांति है लोगों की कि सूर्य को जल देना लोग कहते हैं कि पावर देता है उनको।
हम्म।
नहीं, यहाँ भी एक भ्रांति आप मिटा लीजिएगा।
हम्म।
सूर्य को जल देने का एक समय निर्धारित किया गया है कि ब्रह्म मुहूर्त से लेकर सूर्योदय की जब वो लालिमा ले रहा होता है, पहले फेज तक आप उनको जल का अर्घ दे सकते हैं, उसके बाद आप उस पर जल नहीं डाल सकते।
अच्छा। हम्म।
आपने देखा होगा जब हवन इत्यादि भी होता है तो हम डायरेक्ट जल का छिड़काव नहीं करते हैं, उसमें हम कुछ घी की मात्राएँ डाल लेते हैं, वो शांति के लिए किया जाता है। बुझाना अलग चीज हो जाएगा, उसकी शांति करना अलग चीज हो जाएगा।
हम्म।
तो दोनों चीजें अलग हैं, विपरीत हैं। इसलिए कभी भी चंद्र और सूर्य की युति, अगर वहाँ पर चंद्रमा बैठा हुआ है और सूर्य पीड़ित होकर बैठा हुआ है और पापी ग्रहों के साथ बैठा हुआ है, तो वहाँ पर बल मिल जाता है पापी ग्रहों को, और वहाँ पर सूर्य पीड़ित होकर उनके जीवन में कई तरीके के नकारात्मक प्रभाव को दर्शाता है।
तो ये यहाँ पर समझने की जरूरत है। खैर, अब चूँकि जो सवाल मैंने पहले उठाया था कि ये जो दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, रेयर कॉम्बिनेशन है, किन हालातों में ये कॉम्बिनेशन बनता है, कुंडली में कब ये दोनों साथ बैठते हैं, बैठते भी हैं या बहुत रेयर ही होता है?
बहुत रेयर होता है नम्रता जी, बिल्कुल सही प्रश्न किया आपने। एक सामान्य रूप से आप देख लें कि अक्सर जिस जिसकी भी कुंडली में ऐसा कॉम्बिनेशन आएगा, उसको सामान्य रूप से अगर आपको समझना है तो उसके जन्म तिथि को आप समझ लीजिए कि उसका जन्म या तो अमावस्या तिथि को हुआ है या फिर कृष्ण पक्ष की, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को उसका जन्म हुआ है। तो इस तरीके से, क्योंकि वहाँ पर चंद्रमा पूर्ण प्रभाव में रहेगा सूर्य के, तो उस समय आगोश में रहेगा, उस समय ये प्रभाव आता है ज्यादातर, ये इस तरीके की युति बनती है। अब इस तरीके की युति जब बन जाती है तो वहाँ पर बाकी ग्रहों के साथ साथ चंद्रमा का मूलतः वहाँ पर डिग्री और उसकी बल बहुत महत्वपूर्ण रखता है कि कैसा प्रभाव दिखेगा। नम्रता जी।
एक सवाल यहाँ पर यह भी बनता है राकेश जी कि मान लीजिए ये रेयर कॉम्बिनेशन किसी की कुंडली में है, तो फिर उस पर किस तरीके से असर पड़ता है?
जी।
मतलब जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं इस बारे में कि जो माता-पिता होते हैं उनमें से किसी एक का सुख मिलता है, तो वो जो सारी चीजें आप बता रहे थे वो कृपया दर्शकों को बताइए।
जी बिल्कुल नम्रता जी, देखिए इसके प्रभाव जो है, क्योंकि ये कुंडली का रेयर कॉम्बिनेशन है, इसके कुंडली के हर भाव के 12 के 12 भावों पर अलग-अलग प्रभाव पड़ता है। जो मूल रूप से जो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं उन उन घरों का मैं आपको, उन भावों का मैं आपको यहाँ पे दर्शकों को बता देता हूँ।
हम्म।
पहली चीज कि अगर लग्न में ऐसा आ रहा है तो और द्वितीय भाव में, दोनों जगहों पर अगर इस तरीके की युति बन रही है, अगर किसी भी जातक की कुंडली में, किसी की जातक कुंडली में अगर लग्न में है सूर्य और चंद्रमा, और अगर किसी के द्वितीय भाव में है, तो वहाँ पर आएगा समस्या कि अगर सूर्य मजबूत है और सूर्य की डिग्री स्ट्रांग है तो वहां पर एक प्रभाव आएगा कि वो कहीं ना कहीं अच्छी जगह पर कार्यरत रहेगा, सम्मानजनक स्थान पर रहेगा, लेकिन संबंधों के मामले में माता या पिता में से किसी एक का स्नेह उसको मिलेगा, या तो जीवित रहें या फिर वो दूर भी रह सकता है। और ऐसा हमने देखा है, कई कुंडलियों का हमने शोध किया है तो वहां पे देखा गया है कि वो बचपन से ही पुत्र को या संतान को पिता से दूर रहना पड़ा है। इस तरीके का प्रभाव हमने देखा है। अब आते हैं मूल रूप से चतुर्थ भाव पे। चतुर्थ भाव में अगर इस तरीके की युति बनती है और कहीं से भी शनि या राहु के दृष्टिगत संबंध भी नम्रता जी अगर आता है, क्योंकि चतुर्थ भाव मन की चंचलता का भ्रम का कारक वहां पर बनाता है, तो वहां पर अगर चंद्रमा साथ में सूर्य के बैठा हुआ है तो वो बंदा, वह, वह जातक, वह जो भी है इंसान, वो मानसिक रूप से हमेशा भ्रमित रहेगा, वो भ्रम की स्थिति में रहेगा, वो निर्णय ही नहीं ले पाएगा। आपको सिस्टम बंद करना है, आपको पता है कि आपका कार्य हो चुका है, लेकिन आप भ्रम की स्थिति में रहेंगे कि अब हम बंद करें या फिर आके हमें ओपन करना, तो खुला ही रहने दें।
हम्म।
इस तरीके की स्थिति वो सामान्य कार्यों में भी पैदा कर देता है और मूलतः छठे घर में इसका प्रभाव और प्रभावी हो जाता है, क्योंकि गुप्त शत्रु का भाव है ये और कहीं ना कहीं ये शत्रु के लिए बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यहां पर अगर ऐसी युति बनती है तो नम्रता जी वहां पर इसका प्रभाव बहुत ही बलशाली हो जाता है। शत्रुओं के साथ हमेशा घिरे रहना और साथ ही साथ क्योंकि चंद्रमा चंचलता का कारक है तो अपने लोगों का ही शत्रु बन जाना, वहां पर ऐसा प्रभाव कुंडली में ये दिखाता है, ये युति दिखाती है।
हम्म। हम्म। तो हालात कैसे हो सकते हैं ये तो आपने जाना। अगर इस तरीके के हालातों से आप जूझ रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि चीजें कहां पर इफेक्ट हो रही हैं। इन सब के बीच राकेश जी, कुछ ऐसे उपाय जो आप दर्शकों को बताना चाहें, मान लीजिए इन सारे हालातों से कोई गुजर रहा है तो किस तरह के उपाय कर सकते हैं अगर ये योग बन रहा है तो?
देखिए, कहीं से भी अगर सूर्य और चंद्र की युति बन रही है और किसी भी प्रकार की पीड़ा दे रही, किसी भी घर में बैठकर आपके कुंडली के, आप जो भी हो, आप किसी भी एस्ट्रोलॉजर को या किसी भी Jyotish के जानकार को आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करा लें और अगर ऐसी स्थिति बन रही है और अगर वो बताते हैं कि युति बन रही है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस Dharm Gyan के मंच पर हम आपको एक अद्भुत उपाय देते हैं जिससे कि आपको इस पीड़ा से 90% तक मुक्ति साधारण घरेलू उपाय के माध्यम से आपको मिल जाएगी। पहला काम करना है आपको, सुबह सुबह प्रातःकाल आपको हल्का सा हल्दी डालकर जल में सूर्य को अर्घ देना है और ये काम आपको एक नियमतः करना है। अपने आप को समय बंधन में बांध लें नम्रता जी, और कोशिश करें कि सूर्य पूर्ण रूप से प्रकाश ना दिया हो और लालिमा ले रहा हो, उसके पहले पहले आप ये कर लें, क्योंकि जब सूर्य पूर्ण प्रभाव में आ जाता है तो वहां पर जल का अर्घ देना निषिद्ध माना जाता है।
हम्म।
लोग इसको थोड़ा सा भ्रम में डाल देते हैं, लेकिन आप लोग एकदम मस्तिष्क से क्लियर रहिए कि जब भी पूर्ण सूर्योदय हो चुका हो और सूर्य का प्रकाश पूर्ण प्रभाव में हो, तब आप जल से उनको अर्घ देना बंद कर दीजिए। दूसरा, अगर कहीं से भी चंद्रमा अगर इस तरीके की युति बना रहा है और पीड़ित है और माँ से आपको कष्ट मिल रहा है या मस्तिष्क से आपको कष्ट मिल रहा है या आपके बच्चे को, कई बार ऐसा होता है कि बच्चे की कुंडली में होता है और मानसिक विकास कम होता है नम्रता जी, लोग परेशान रहते हैं, तो उस स्थिति में बच्चे को चांदी का कड़ा थोड़ा सा हैवी हो या फिर गले में कोई उसको पहना के कुछ चीजें चांदी का मूलतः उसको किया और कोशिश किया जाए कि उसमें जोड़ ना आए कहीं भी, वो ज्वाइंट ना हो, तो उस तरीके का अगर आप रखते हैं तो आपको अद्भुत लाभ इससे मिलेगा और असामान्य लाभ आपको चमत्कारी मिलेगा इससे।
जी। हम्म।
नम्रता जी।
तो बिल्कुल सूर्य और चंद्रमा अगर आपकी कुंडली में एक साथ बैठे हैं तो किस तरह के हालात हो सकते हैं, इन हालातों से आप कैसे बच सकते हैं, ये आपने इस वीडियो में जाना। बहुत बहुत शुक्रिया ये तमाम जानकारियां दर्शकों तक पहुंचाने के लिए राकेश जी, और आपका भी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी धन्यवाद।
नमस्कार।